Hello friends, welcome back to my YouTube channel. So friends, जैसा कि आप लोगों को पता होगा, अब सीबीएसई बोर्ड का भी क्लास ट्वेल्थ का रिजल्ट आ चुका है, बट काफ़ी सारे कॉलेजों में already 50 to 60 percent seat full हो चुकी है। और मुझे काफ़ी सारे कमेंट्स आए थे GNIOT college के बारे में, GNIOT college कैसा है, हमें वहाँ एडमिशन लेना चाहिए या नहीं, वहाँ की फैकल्टी कैसी है, वहाँ का प्लेसमेंट कैसा है। तो मैंने सोचा क्यों ना आज की इस वीडियो में हम कंप्लीट GNIOT college का रिव्यू करें, GNIOT college कैसा है, आप लोगों को वहाँ एडमिशन लेना चाहिए या नहीं। तो चलो शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो सबसे पहले बात आती है college कौन-कौन से कोर्स ऑफर करता है। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूँ कोर्सेज़ की, तो सबसे पहले B Tech, M Tech, B C A, M C A, B B A, M B A integrated, M B A और भी कई सारे कोर्सेज college प्रोवाइड करता है। तो अगर मैं बात करूँ अब इन सब के फीस स्ट्रक्चर की, तो सबसे पहले बात आती है बीटेक की। तो अगर आप लोग बीटेक कंप्यूटर साइंस से करेंगे तो आप लोगों की एक साल की फ़ीस होगी अप्रॉक्स वन लाख थर्टी थाउजेंड। और अगर आप लोग बीटेक किसी और ब्रांच से करते हैं, जैसे सिविल, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल या किसी और ब्रांच से एक्सेप्ट सी एस ई या I T को छोड़ के, तो आप लोगों की एक साल की फ़ीस होगी अप्रॉक्स एट्टी थाउजेंड। अब मैं बात करूं BBA की फ़ीस की, तो BBA की एक साल की फ़ीस है सेवेंटी थाउजेंड। और अगर अब मैं बात करूं MBA इंटीग्रेटेड की, तो उसकी एक साल की फ़ीस है अप्रॉक्स सेवेंटी सेवन थाउजेंड। अगर मैं बात करूं MBA की, तो MBA की एक साल की फ़ीस है अप्रॉक्स वन लाख फोर्टी थाउजेंड। अब मैं बात करूं college का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया का, तो अगर आप लोग बीटेक में एडमिशन लेना चाहते हो तो आप लोगों की ट्वेल्थ में मिनिमम सिक्सटी परसेंट तो होनी चाहिए। और अगर आप लोग management में जैसे BBA में एडमिशन लेना चाहते हो तो आप लोगों की अप्रॉक्स फिफ्टी फाइव परसेंट तो होनी चाहिए क्लास ट्वेल्थ में। तो अगर आप लोग जैसे M Tech, M, M C A, M B A इन सब में एडमिशन लेना चाहते हो तो आप लोगों की ग्रेजुएशन में कम से कम फिफ्टी से फिफ्टी फाइव परसेंट के बीच में तो होनी चाहिए। मैं बात करूँ कोडिंग एनवायरनमेंट की, तो college कंप्लीट aktu को फॉलो करता है। aktu में जो जो कोडिंग लैंग्वेजेस सिखाई जाती है वो college सिखाता है। जैसे फर्स्ट ईयर में पी पी एस सिखाई जाती है तो college पी पी एस सिखाता है, सेकेंड ईयर में पाइथन सिखाई जाती है तो पाइथन सिखाता है, डी एस ए सिखाई जाती है तो डी एस ए सिखाता है। तो मतलब college कंप्लीट कोडिंग के लिए तो aktu को फॉलो करता है। तो अगर मैं बात करूँ college की facilities की, तो आप लोगों को वाईफाई मिलता है, वेल क्लासरूम मिलता है, ऑडिटोरियम मिलता है, स्पोर्ट्स मिलता है, इंडोर स्पोर्ट्स, आउटडोर स्पोर्ट्स। तो ये सब तो मैंने आप लोगों को लगभग थोड़ा बहुत एक college के बारे में बताया। अब बात आती है प्लेसमेंट की। तो सबसे पहले मैं बात करता हूँ बीटेक की। बीटेक का एवरेज पैकेज है वो है तीन से चार लाख के बीच में। और अगर मैं ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री के हाईएस्ट पैकेज की बात करूँ तो वो है थर्टीन एल पी ए के, थर्टीन से फोर्टीन एल पी ए के बीच में। और बीटेक के लिए जो ऑन कैंपस कंपनीज विजिट करती है वो है इन्फोसिस, महिंद्रा टेक, विप्रो, बायजूस, अमेजॉन, ये सब कंपनियां बीटेक के लिए ऑन कैंपस विजिट करती है। अगर मैं बात करूं b com के पैकेज की, तो b com का एवरेज पैकेज है वो है दो से चार लाख के बीच में। और अगर मैं बात करूं companies visited for b com, तो वो है H D F C, Mahindra finance और कई सारी कंपनीज़ हैं जो b com के लिए college में विजिट करती रहती है।
तो अगर मैं बात करूँ कुछ फेमस कोर्सेज़ की जो college प्रोवाइड करवाता है तो वो है B tech, P G D M, M B A, ये सब कुछ college के फेमस कोर्सेज़ थे। तो मैंने अब आप लोगों को एक कंप्लीट ओवरव्यू दे दिया है college का। तो अब बात आती है hostel की। अब मैं बात करूँ hostel की, तो hostel में केवल डबल शेयरिंग और ट्रिपल शेयरिंग ही है। और अगर मैं इनके चार्जेस की बात करूँ तो सबसे पहले बात आती है डबल शेयरिंग की। तो डबल शेयरिंग का चार्ज है वन लैख ट्वेंटी थाउजेंड और अगर मैं बात करूँ ट्रिपल शेयरिंग के चार्ज की तो उसका चार्ज है वन लैख टू थाउजेंड। तो अब बात आती है मेस की। मेस लगभग सारे कॉलेजों की सेम ही होती है। आप लोगों को दिन में एक दिन में चार मील्स प्रोवाइड होती है, एक ब्रेकफास्ट, एक लंच, एक स्नैक्स और एक डिनर। बट आप लोगों को डेली डिफरेंट डिफरेंट मील्स देखने को मिलती है। तो अगर मैं बात करूँ वीक की तो आप लोगों को एक वीक में अप्रॉक्स ट्वेंटी फाइव प्लस मील्स तो प्रोवाइड होती है। आती है स्पोर्ट्स की, तो college स्पोर्ट्स भी प्रोवाइड कराता है, इंडोर स्पोर्ट्स और आउटडोर स्पोर्ट्स बोथ। तो सबसे पहले मैं बात करूँ इंडोर स्पोर्ट्स की, तो इंडोर स्पोर्ट्स में आप लोगों को सबसे पहले टीटी रूम देखने को मिलता है, पूल रूम देखने को मिलता है। और अगर मैं आउटडोर स्पोर्ट्स की बात करूँ तो आउटडोर स्पोर्ट्स में आपको वॉलीबॉल कोर्ट देखने को मिलता है, बास्केटबॉल देखने को मिलता है, फुटबॉल का कोर्ट देखने को मिलता है। तो ये सब तो हो गया कुछ स्पोर्ट्स के बारे में। और अगर मैं बात करूँ फेस्ट की, तो college में ऐसे रेगुलर बेसिस में फेस्ट तो ज़्यादातर नहीं होता है, बट हाँ फ्रेशर पार्टी रेगुलर बेसिस में होती रहती है। और साथ ही साथ में डीजे नाइट भी होता है, बट डीजे नाइट केवल सिर्फ और सिर्फ hostel वालों के लिए ही होता है। मैंने आप लोगों को एक ओवरव्यू दे दिया college का। अगर आप लोगों का तब भी कोई डाउट रह जाता है तो आप लोग मुझे कमेंट कर सकते हैं या डायरेक्ट इंस्टा में मैसेज कर सकते हैं। तो अगर आप लोग किसी और college के बारे में भी वीडियो चाहते हो तो आप लोग मुझे उसके लिए भी कमेंट कर सकते हो, मैं उसकी भी एक अलग से सेपरेट वीडियो बना दूंगा। तो चलो अब इस वीडियो को और लंबी ना करते हुए इस वीडियो को यहीं पर को एंड करते हैं। होप सो आपको आज की ये वीडियो पसंद आई हो। अगर पसंद आए तो प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you.
तो दोस्तों आप लोग और भी कई सारे कमेंट्स करते हो कि गलगोटिया college का रिव्यू करने के लिए, जीएल बजाज college का रिव्यू करने के लिए, गलगोटिया यूनिवर्सिटी का रिव्यू करने के लिए। तो दोस्तों मैंने पहले से इन सब college का रिव्यू कर दिया है। वो सब रिव्यू आप लोग मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हो। मैंने उन सब वीडियोस में भी हर एक इन्फॉर्मेशन कवर कर रखी है। आप लोग वहाँ addmission कैसे ले सकते हो, college कौन कौन से कोर्स ऑफर करता है और addmission क्राइटेरिया क्या है, और अगर आप लोग hostel ले तो hostel के चार्जेस क्या है। तो अगर आप लोग प्लेलिस्ट में जाके मेरी ये कंप्लीट वीडियो देख सकते हो। और अगर आप लोग कंपैरिजन देखना चाहते हो गलगोटिया, जीएल बजाज और केसीसी के बीच में, तो मैंने उसकी भी एक सेपरेट वीडियो बना रखी है, आप लोग चाहें तो वो भी चेक कर सकते हो। तो दोस्तों अगर आप लोग और भी किसी कोर्सेज की वीडियो देखना चाहते हो जैसे BSc, what is BSc biotechnology, तो मैंने इन सब कोर्सेज की वीडियो अपने चैनल में अपलोड कर रखी है। आप लोग मेरे चैनल में विजिट करके ये सब वीडियोस देख सकते हो।